इस वीडियो में आपको बताऊंगी कटोरी ब्लाउज़ कैसे बनाएं। देखिए इस वीडियो में कटोरी ब्लाउज़ के बारे में बता रही हूँ। तो ये मैंने बिना अस्तर का ब्लाउज़ लिया है और अभी आपको कटिंग के बारे में बताती हूँ। देखिए ब्लाउज़ पीस को मैंने खोल दिया है और अभी हम इसकी मार्किंग करते हैं। तो सबसे पहले आप अपने ब्लाउज़ की लंबाई ले लें। जैसे मेरे ब्लाउज़ की लंबाई है पंद्रह इंच, तो यहाँ पर पंद्रह इंच पे एक मार्किंग कर। मेथड सेम रहेगा, आप किसी भी साइज़ के लिए इसको बना सकते हैं। तो ये हमारी ब्लाउज़ की लंबाई है। अभी हम चलते हैं शोल्डर की तरफ। तो देखिए शोल्डर 5.5 अभी लेते हैं मुड्डे मुड्डे सिक्स इंच। और देखिए ये मैं आपको 40 साइज़ का बता रही हूँ। देखिए 12 इंच ले लेंगे। इसमें हमारा तैयार में 10 इंच रहेगा फोर्थ भाग, और दो इंच का इसमें मार्जिन है। आप किसी भी साइज़ के लिए बना सकते हैं, सेम आपको मेथड यही रहेगा, इसी तरीके से लेना है। तो दो इंच का जो मार्जिन है यहाँ पे इस तरीके से इसकी लाइन ड्रॉ हो गई। अभी इसकी गुलाई लेते हैं। तो देखिए गुलाई 1.5 यहाँ पे इस तरीके से आएगी। और अभी चलते हैं नेक की तरफ। तो नेक शोल्डर से 2.5, देखिए मैंने इसका नेक की लंबाई सिक्स इंच ले रही हूँ, आप इसे कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसकी गुलाई कर देंगे तो शोल्डर से सेम रहेगा, नीचे से हल्का सा ब्रॉड कर सकते हैं। तो देखिए ये हमारा नेक रहेगा। अभी हम चलते हैं कप साइज। तो यहाँ से आपको कप साइज लेना है शोल्डर से। जैसे मेरा कप साइज है ट्वेल्व इंच, तो ट्वेल्व पॉइंट फाइव इंच, तो ट्वेल्व पॉइंट फाइव इंच पे यहाँ पे हम मार्किंग कर लेंगे और यहाँ पे भी एक लाइन ड्रॉ कर देते हैं। जो भी आपका कप साइज है उसी हिसाब से लेना है। इसमें अभी एक्स्ट्रा मार्जिन नहीं ले रहे हम, क्योंकि जो अलग से कटोरी कट करेंगे उसमें एक्स्ट्रा मार्जिन आ जाएगा। देखिए लाइन इस तरीके से ये ड्रॉ हो चुकी है। अभी इस पार्ट को तो हम छोड़ ही देते हैं, जो हमने ये मार्जिन लिया है, पहले लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। अभी जो ये पार्ट बचा है इसके हम तीन भाग करेंगे। तो ये दस इंच है, दस इंच के तीन भाग कर लेते हैं। तो सवा तीन इंच के आसपास के भाग आएंगे यहाँ पे। तो सवा तीन इंच पे यहाँ पे एक बॉक्स बना लेते हैं। ये हमारा साइड का पार्ट रहेगा, ये यहाँ पे फिटिंग आ जाएगी इतने पार्ट में। तो ये कटोरी का साइड का पीस। अभी जो ये दो पार्ट बचे हैं इसके बीचों बीच में भी एक मार्किंग कर लेंगे, क्योंकि यहाँ से हमारी प्लेट की चौड़ाई रहेगी इस पार्ट में। और अभी हम चलते हैं नेक की तरफ। तो देखिए नेक यहाँ से शोल्डर से नेक के नीचे की तरफ फोर इंच पे एक डॉट लगा लेंगे। फोर इंच से लेके अभी हम यहाँ पे इस तरीके से हल्की से डॉट लगा लेते हैं। तो डॉट आपको यहाँ तक ही लगानी है जो हमने ये लाइन ड्रॉ करी है इस तरीके से। और यहाँ पे भी गुलाई देनी है तो 1.5 इंच ऊपर की तरफ से यहाँ पे गुलाई दे देंगे। तो यहाँ से इस तरीके से इसकी शेप आ जाएगी, क्योंकि ये कटोरी हमारी काम नहीं करेगी, कटोरी हम दूसरी और बनाएंगे। तो आप चाहें तो इसको पेपर पर ड्राफ्ट कर सकते हैं, अगर आपके पास कपड़ा ज़्यादा है तो कपड़े पे भी ड्राफ्ट कर सकते हैं। तो इसलिए मैंने आपको कपड़े पे ही ड्राफ्ट बताया। तो इस लाइन को भी डार्क कर ले। तो देखिए इसी ड्राफ्ट पे हम यहाँ से कट करेंगे, लेकिन इसमें हम एक इंच और बढ़ा लेते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो फिनिशिंग देंगे उसके लिए, क्योंकि बेल्ट भी एक इंच अभी इसे बढ़ाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे एक इंच की मार्किंग कर लेंगे इस तरीके से, क्योंकि अलग से हमको पट्टी लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर कपड़ा नहीं है तो आप पट्टी भी एक्स्ट्रा लगा सकते हैं। तो देखिए अभी हम इसको कट कर।
देखिए ये ड्राफ्ट हमारा कंप्लीट हो चुका है। ये कटोरी भी मैंने कट कर दी है और देखिए यहाँ से भी पार्ट कट कर दिया है। अभी जो ये कटोरी है, इस कटोरी को हम दूसरा कटोरी कट करेंगे। तो इन दोनों पीस तो हमारे सेम रहेंगे, इसमें आपको कोई भी चेंज नहीं करना है। जो भी चेंज करना है इस कटोरी में। तो देखिए जो मैंने कपड़ा लिया है, देखिए ये कपड़ा है, तो आप एक सीधा कपड़ा रखें, तो जैसे मैंने ये सीधा रख लिया है यहाँ पे, और इसको हम इस तरीके से रखेंगे। तो एक इंच तो हमको यहाँ पे एक्स्ट्रा लेना है और एक इंच इस साइड में लेना है। और नेक में आपको कुछ भी नहीं करना है, जो यहाँ पे है यहाँ पे एक सिलाई हम मार्जिन लेंगे और यहाँ पे एक इंच। तो सबसे पहले एक इंच नीचे की तरफ से लेते हैं। तो देखिए एक इंच यहाँ पे हम एक डॉट लगा लेते हैं और इस पार्ट को इस तरीके से यहाँ पे तैयार कर देते हैं। देखिए यहाँ पे ऊपर की तरफ सिर्फ एक सिलाई का मार्जिन रहे उतना ही रखना है। अभी हम इस साइड में चलते हैं, तो यहाँ पर भी आपको एक इंच लेना है। अभी जो एक इंच लिया है और जो नेक है यहाँ पे भी एक सिलाई का ही मार्जिन रहेगा, उसी तरीके से यहाँ पर डॉट लगा लें। नेक में जैसे बताया कुछ भी चेंज नहीं करना है, नेक सेम रहेगा। यहाँ पर भी आपको कुछ नहीं करना है और यहाँ से इस तरीके से तो ये तो नीचे का इस तरीके से डॉट आई। अभी हम यहाँ से लेके नीचे की तरफ 1.5 इंच एक्स्ट्रा लेंगे, तो इसी में हमारा जो तैयार जो मार्जिन रहेगा कटोरी का इसमें आ जाएगा। तो यहाँ पर डेढ़ इंच ले लिया है, तो इसके बीचों बीच यहाँ पे मेजरमेंट कर लें, जैसे कि नौ इंच आ रहा है तो नौ के साढ़े चार इंच पे इस तरीके से ये डेढ़ इंच की मार्किंग। अभी जो डेढ़ इंच की मार्किंग दी है, फिर से हम यहाँ पे इस तरीके से डॉट लगाएंगे यहाँ से लेके यहाँ तक, और इस साइड में भी तो इसको हटा देते हैं और स्केल की सहायता से अच्छे से मार्किंग कर। अभी जो हमने बीचों बीच मार्किंग की है, यहाँ पे प्लेट की मार्किंग करते तो इन दोनों पार्टों में डेढ़ डेढ़ इंच ले लेंगे, तो इस लाइन पे हम डेढ़ इंच की मार्किंग। देखिए ये ड्राफ्ट हमारा कंप्लीट हो चुका है। ये हमारी कटोरी हो गई, ये साइड का पार्ट है और देखिए ये नीचे की बेल्ट है। अभी मैं चाह रही हूँ इसको डबल कटोरी में कन्वर्ट करने का, क्योंकि हमने अभी सिंगल कटोरी तो कट कर लिया है, अब इसी में हम डबल कटोरी भी बना सकते हैं, वो भी बिना कट किए हुए। अब इसमें हम कट नहीं करेंगे, सिर्फ मार्किंग से ही हम इसको डबल कटोरी में तैयार। ये आपको कुछ भी नहीं करना है, अब इसी तरीके से यहाँ पे मार्किंग करनी है। तो यहाँ से हम मेजरमेंट करके बता दें। देखिए जो ये हुक पट्टी हमारी यहाँ पे आएगी, इस तरीके से टेप को रख लेंगे। हुक नेक से नीचे से हम दो इंच ले लें, दो इंच पे हमने यहाँ पर इस तरीके से डॉट लगा देंगे और इसको डॉट को हम प्लेट की तरफ लेके जाएंगे, जो हमारी प्लेट आ रही है। अभी चलते हैं हम साइड के लिए। तो साइड का देखिए जो गुलाई में देखेंगे तो अभी ये दस इंच के आसपास आ रही है, तो यहाँ पे हम पाँच इंच पे मार्किंग कर लेंगे और पाँच इंच से इस तरीके से इसकी डॉट लगा देंगे यहाँ पे। तो इसकी शेप ना इस तरीके से आए और इसमें आधा इंच की प्लेट रहेगी इस साइड से और आधा इंच की प्लेट रहेगी इस साइड से। यहाँ से हम इस तरीके से लेंगे, यहाँ पे एक सिलाई। देखिए इसकी शेप कुछ इस तरीके से दिखेगी आपकी डबल कटोरी। तो देखिए जो हमने मार्किंग की है, अभी प्लेट डालना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम नीचे वाली प्लेट डालेंगे और उसके बाद कन्वर्ट।
देखिए ये जो साइड का पार्ट है इसको अटैच करेंगे तो इस साइड के पार्ट को नीचे रख लेते हैं, सीधा पार्ट है ये, इसके ऊपर ये कटोरी आ जाएगी और नीचे तक स्टिच कर। तो देखिए जो ये बेल्ट है इसको इसके ऊपर रख लेंगे इस तरीके से और एक और बेल्ट कट कर लेंगे जो कि हम नीचे की तरफ से रखेंगे। इससे क्या है इसकी फिनिशिंग। तो देखिए यहाँ पे मैंने हुक पट्टी भी स्टिच कर दी है और नेक की फिनिशिंग भी दे दी है। तो आप देख रहे हैं कि इसका जो कप साइज़ है कितना अच्छे से आ गया है, नीचे हमारी फिनिशिंग भी हो चुकी है। और देखिए जब आप इसकी साइड फिटिंग कर देंगे तो आप देख रहे हैं एकदम परफेक्ट फिटिंग के साथ हमारा blouse बनकर तैयार हो गया है। तो आप इस आसान तरीके से कटोरी ब्लाउज को कट कर सकते हैं और डबल कटोरी में convert कर सकते हैं।
दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि हमारा वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, चैनल SUBSCRIBE करें। Thank you.